Hello friends, welcome back to my kitchen. हाजिर हूँ मैं आप सबके लिए लेकर एक बहुत ही मज़ेदार सी recipe जिसका नाम है चिकन की recipe. बहुत ही unique style में आज हम लोग चिकन को बनाने वाले हैं। बहुत ही ज़बरदस्त ये recipe बन करके तैयार होती है, तो आप वीडियो को एंड तक देखना, वरना आप कुछ ना कुछ ज़रूर मिस कर जाएंगे। तो चलिए वीडियो को हम लोग स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट करते हैं हम लोग चिकन बनाना। मैंने लिया है यहाँ पे 600 ग्राम चिकन। साथ में हम लोग लेंगे कुछ खड़े मसाले, जिसमें मैंने लिया है दो तीन छोटी इलायची, एक बड़ी इलायची, तीन साबुत लाल मिर्च, एक इंच दालचीनी का टुकड़ा, दो लौंग, थोड़ा सा ज़ीरा। और इसे हम लोग को रोस्ट कर लेना है तब तक जब तक इसमें से एक अच्छी सी खुशबू ना रिलीज़ हो जाए। उसके बाद हम लोग डालेंगे कढ़ाई में तेल और उसमें हम लोग डालेंगे एक छोटी इलायची और चार मीडियम साइज़ के प्याज को मोटे मोटा सा कट करके हमें फ्राई करना है। तो ये जो फ्राई हमें करना है ये लो से मीडियम फ्लेम पे हमें प्याज को फ्राई करना है, क्योंकि हमें इसको अच्छे से ब्राउन फ्राई करना है और इतना फ्राई करना है कि ये जले नहीं। और जब हमारी प्याज फ्राई हो जाएगी तब हम लोग इसमें डालेंगे चिकन के पीसेस को और चिकन को डाल के बहुत अच्छे से प्याज में फ्राई करना है, ताकि जो चिकन का कलर है वो थोड़ा-थोड़ा चेंज हो जाए और उसका जो पानी रिलीज़ करे वो भी जल जाए। जब तक चिकन हमारा भुन रहा है तब तक हम लोग इसमें कोई भी मसाले नहीं डालेंगे। जब अच्छे से चिकन प्याज में फ्राई हो जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे सूखे मसाले। मैंने डाला है यहाँ पे हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर, हाफ टेबल स्पून डालेंगे लाल मिर्च पाउडर। आप कश्मीरी मिर्च लाल मिर्च भी ऐड कर सकते हैं। और साथ में डालेंगे दो टेबल स्पून धनिया पाउडर। और ये सभी मसालों को डाल के फिर से हमें अच्छी तरीके से भुनना है चिकन को। कोई पानी नहीं डालेंगे अभी, पानी का इस्तेमाल हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तेल में ही हमें चिकन को और चिकन और मसाले को अच्छे से भुनना है। जब मसाला चिकन अच्छे से भुन जाएगा तब हम लोग इसमें डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट, जो कि बहुत ज़रूरी है। चम्मच को लगातार चलाते रहना है क्योंकि हमने पानी नहीं डाला यहाँ पे। अगर आप थोड़ा सा भी लापरवाही करेंगे तो हो सकता है कि आपका जो चिकन है वो आपकी कढ़ाई से चिपक जाएगा और थोड़ा सा इसका टेस्ट डिफरेंट हो जाएगा। तो इसलिए हमें इसे बराबर चलाते रहना है। जब चिकन अच्छे से भुन जाएगा तब हम लोग यहाँ पे डालेंगे अदरक और लहसुन का पेस्ट और इसे डालने के बाद फिर से हमें वही काम करना है, मतलब भुनने का काम, और फिर से हमें इसे भुनना है। जितने अच्छे से आप इसको भुनेंगे, जितना आप इसमें टाइम लगाएंगे, चिकन में उतनी अच्छी खुशबू आएगी और उतनी मज़ेदार ये recipe बनेगी। फाइनली हम लोग इसमें डालेंगे पानी, ताकि चिकन को हमें गलाना भी है। पानी डालकर डालेंगे नमक और उसके बाद हमें ढक्कन को कर देना है बंद और इसे लगभग 15 से 20 मिनट तक या 20 से 25 मिनट तक हमें इसे कुक करना है मीडियम फ्लेम पे। उसके बाद जब आधा पानी सूख जाएगा हमारा तब हम लोग यहाँ पे डालेंगे जो मैंने मसाले को रोस्ट किया था वो मसाले का हम लोग पाउडर बनाएंगे और उसे डालेंगे पाउडर बना के उसमें चिकन में। और डालने के बाद फिर से हमें 15 से 20 मिनट तक कुक करना है। उसके बाद हम लोग डालेंगे एक हरी मिर्च मैंने यहाँ पे डाला है, थोड़ा सा चेंज, इसका जो टेस्ट है उसमें चेंज लाने के लिए, चेंजिंग लाने के लिए मैंने डाला है एक हरी मिर्च। तो आप एक या दो हरी मिर्च ऐड कर कर सकते हैं। तो ये जो रेसिपी है वो बन करके बिल्कुल तैयार हो चुकी है। चिकन इतना ज़बरदस्त बना है, आप यकीन नहीं मानोगे, एक बार ज़रूर बना करके ट्राई करना इस स्टाइल में। एक बार इस चिकन को मेरे तरीके से इस चिकन को ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिए और अपने घर वाले को ज़रूर खिलाइए। उम्मीद करती हूँ कि मेरी ये आज की रेसिपी जो है आप सबको बहुत ही पसंद आई होगी। पसंद आई होगी दोस्तों तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक ऐसी ही मज़ेदार सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए thank you very much. Chicken कैसा बना है अगर आप बनाएंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा।